है तो है कैसे आप है रल सब पर ऊब कर लोंगी सब्सivan करेंगा है को तर्ष सब्सक्टर कर लिया है यह मैंने क्रेच किया है आषिल लाइब लोग चूंसलरांट थे ज़ expect को तो एक सबस्तरू है अपने फेस सो क्लीन कर लूँगी टीशो पर से मैं अपना फेस क्लीन कर लिया है गाईज और अब इसके बाद मैं ले लूँगे यह लोटस का माश राइजर, तो धीरे-धीरे, मैं इसकी tapping करके प्लाइज करूँगी तो गाईज अब मैं ले लूँगी केंसीलर कंसीलर सब पहले अपने आखों पर लगाऊंगी का इस तरीके से आप अपने आखों पर लो लगाएंगे और फिर इसे लगाने के बाद आप जो दूसरी काकल भी इसी तरीके से लाएंगे यह देखें इस तरीके से बहुत अलका अब इसे ब्रस से मेक्स कर लेंगे गाइस ब्लैंड कर लेंगे तो गाइस मैं यहां पर कॉम्पैक्ट भी लगा चुकी थी भूल गई थी तो अब मैं लगाँगी आई शेडो गाइस तो आई शेडो में सबसे पहले यह वाला शेड प्राओन है सबसे पहलो में क्रीज रिये पर लगाऊँगी इस तरह किसे ब्लैंड करूंगी तो घ्रीक हूँ इसे में तुन यह देखो इस तरीके से मैं लगा लूँगी हमेरी गुड़िया थोड़ा परिशान कर रही ती गाई इसलिए कैमरा हिल गया यह देखो मैं भी वही शेट मर्च कर रही हूं और आम मैं ले लूँ गाई यह वाला लाइट परपल पिंकिस परपल कलर है जो मैं यह लगाऊंगी यह देखो इस तरह के से तो गॉइस यह जो भी कुछ मैं कर रही हूं बहुत यह आपना ब्लैंड करेंगे और अब लगाएंगे लाइट कलर ताकि आप यह पूरा जो भी शेट है इसको आप ब्लैंड कर सकें यह देखो इस तरह के से मिक्स कर देंगे पूरे शीट को एक अच्छा ब्लेंडिंग कलर आ जाएदा गाईस यह देखो इस तरह से और अब मैं लगा लूँगी हाइलाइटर अपनी आइब्रोज को हाइलाइट करूँगी बॉन्स को यह देखो इस तरीके से अब मैं फिर से ब्लेंड करूँगी फिर से मिक्स कर दूँगी एक बार तागी अच्छा से शीट वन के मेरा त्यार हो जाए यह देखो इस तरह से और अब आप देखो मेरे दोनों आइस का बराबर है अब मैं ले लूँगी मस्कारा करेंड को को शीटुकर में होगी आज से मस्कारा हो जाता है कि आप बहुत हलका चाल के हाथों से मर्च करेंगे छुड़ आप मैं मस्कार लगाल की ऐसा अब दोसरी ऐस में मस्काराला हो गए दो करेंब हो ऐसा Lemon यह देखो आप ऐसे लगाएंगे मस्कारे को हल्क हल्क नीचे भी टैप टैप करेंगे बहुत हल्क हल्क और अब में लगा लूनी गाइस यह आइलाइनर इसकेच वाला लाइनर गाइस जिसे मैं हाइ थोड़ा सथ विंस सचैप में बना लोंगी है यह कि बहुत ही तरीका किया है वह जिस थर अधु Valeas बतावरी कि अधो बहुत तरीके से अपको उसी तरीके से आप लोग भी सिकhें और करें इस तरीके से में दूसरी आइस को भी complete कर लूगा अब मैं अपने आइभरो पेंसिल से आइभरो को कि ब्लेंड करूंगी यह देखो अब मैं आइभरो प्रुष से इसको merge कर लूगी यह देखो यह ब्रीश पैंसिल में आता है गाज इस उसमेंसे मर्च लुए को है ув imagen yeah है ये ब्राउन कळाट कहाई गाइस डाग ब्राउन कलर है ब्लैट कलर नहीं है कि ट्राउन कलर की पैंसिल है अब मैं ब्लेंडिंग कर लूँगी पूरे फेस की जो भी एक्स्रा प्रॉडक्ट है उसे निकाल दूँगी और अब मैं लगाऊंगी सबसे पहले यह इसको मैं थोड़ा सा अपने हाथ पे निकाल लूँगी और टैप करके अपने पूरे फेस पर एपलाई करूंगी जैसे क्या होता है इस तरीके से फांडेशन लगाने से फांडेशन हमारे फेस पर बहुत ज्यादा नहीं लगता है अगर आप डारेक्ट लगा देंगे तो बह कि रांब रांट करके से फिल लूँगी एदर के पूरा नहीं के एरिया कवर करेंगे वारेट ल Pen थाल पर और देखकких ठाख करेंगे उन्यावद कर करेंगे फांडेशन से ये एदेखक अशला ब्लेंटर लेंदेर लाउंगी और इसको अजला कर लगा है घीला करुदा जाकि जो एक्स्ट्रा प्रडेक्ट होता है ना वो हमारे ब्लेंडर में आ जाता है और इसकिन सोंख लेती है जिसे कहते है कि एब्सॉब कर लेती है तो इससे क्या होते है फेस बहुत अच्छा ग्लोइंग लगता और हमारे फेस का जो फांडेशन है वह केकी नहीं बिलकुल स और हम मैं लेलूँगी कंसीलर तो थोड़ा थोड़ा मैं आइस के नीचे और नोस पे और यह पर लिपके उपर नीचे और मैं थोड़ा गालों पे लगा लूँगी और इसके बाद मैं से थोड़ा सा फरेट पे लगाँगी अब मैं इसको ब्लेंड करूंगी ब्यूटी ब् blending कर रहा हैं यह देखो इस तरहीं सो एंगे रहे हैं हम कि दूहें ब्लैंडिंग अच्छी होने हैं मारी अगर बलेंडिंग अच्छी है तो फेस की जो बहुत अच्छी आई और अब मैं ले लूँगी यह लैक में का 925 का यह देखिए आप अभी में दिखाऊंगी गाइस सॉरी यह दो को मैं 925 का यह कॉम्पैक्ट ले लिया है और मैं इसे पूरे फेस पर अबलाई कर रही हूं कि यह देखो इस तरीके से पूर्वी चुपो जाओ बिटा यह देखो गाइस अब यह मेरे पास ब्लू कलर की एक पैंसिल हलक अलका इसे में शेड अपनी आँखों में लगाऊंगी बहुत अलका गाइस लाइनर के साथ यह ब्लू कलर बहुत अच्छा लगता है गाइस देखो मैं बहुत अलका इसे और अब मैं लें लूँगी आईशेडो पैले उटा व्यूटी की आप कोई पैलेट ले सकते हैं गाइस मेरे पास जो समान है मैं उसी से कंटूर कर रही हूं कि यह देखो कि यहां मैंने कंटूर करने के लिए अब मैं कंटूर कर लूँगी यह दो को इस तरीकी से बहुत हलका लका हलकी से हाँ चलाएंगी कैस तो यह मैंने कंटूर जो है से मैंने इस समट कर लिया गाइस यह दो को इस तरीकी से जो लाइन के निचे ताकि फेस की एक अच्छी शेप नजर आए गाईस और अब मैं हाइलाइटर लिलूँगी सौरी पहले में यह पिंक वाला शेड लगाऊंगी यह ब्लेशर जो यह दिकी मैंने पिंक ब्लेशर लगा लिया है बहुत इच्छा लाइट शेट है इस यह मेरे पास यह देखो इस तरीके से हलका सा नोज पर भी लगा लूँगी और चिक्स पर लगा लूँगी थोड़ा सा चिन पर लगा लूँगी हलका सा टफ़ दे दे दिए इक इस तरीके से चिक्स के थोड़ा सा उपर और चिंद पे लगा लूँगे फॉरेट पर लगा लूँगे गाइस और यह मैं अपने उसको कंटोर करूँगी गाइस क्योंकि मैं कंटोर करना नोस को भूल गी ती याद मेरी गुडियान मुझे बहुत परेशन किया है बीच बीच मैं सोठा उठा के बगाया गाइस वीडियो के लेकिन जो भी है जैसे भी आपको समझ आ जाएगी यह तरह किसे ब्लैंड करूँगी ब्रश को आगे से दबा के यह तरह किसे इक शेप में मेरी नोस आ जाएगी अब मैं लेपस्टिक लाइन कर लूँगी पैंसे से गाइस त लगा लूँगी और यह मेरी लेप लाइनर कम्प्लेट हो गई और दुबारा से इसलिए कर रही हूं कि मुझे बहुत लाइट लग रही थी इसलिए मैं इसको थोड़ा सा डाग करूँगी गाइस और अब मैं लगा लूँगी लैक में का यह शेड डाग पिंकी शेड है मुझे बहुत पसंद है यह कलर अक्सर में कलर बहुत लगाती हूं यह देखो इस तरीके से ना यह रैड है ना पिंक है यह थोड़ा मर्जेंटा गलर है गाइस और यह देखो यह लिप्स्टिक में लगा ले है और आप देखो यह मेरे लिखको कपलीट लूक और मैं दिखाते हूं आपको यह अपना पूरा कमपलीट लूक उली देखा गाइस तो धार ज्याफों कोने क् charismatic दिने फिक अपर आपको दिखा दूँगी उसे से दिकंगे